नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनचालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में यह सरकारी नौकरी में है, अच्छी ज़िंदगी है, अच्छी लाइफ चल रही है, आगे के ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं और जीवन रेखा इनको टूटी हुई प्रतीत हो रही है, तो उस विषय पर भी इनको जानना है। बड़े चिंतित हैं कि ये क्या अवस्था है और देखने के बाद एक चिंताजनक अवस्था प्रतीत तो हो ही रही है कि नो डाउट ये टूटी हुई है। क्या ये आपकी ज़िंदगी पर तकलीफ देगा और अगर तकलीफ देगा तो कैसा देगा और इसका क्या मतलब है, क्या ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो आप निश्चिंत रहिए, इस टूटी हुई जीवन रेखा के विषय में आज के वीडियो में विस्तार पूर्वक समझाया जाएगा। और जिस भी जातक की हथेली पर टूटी हुई जीवन रेखा है, इस कदर टूटी हुई है, तो उनके लिए भी ये वीडियो वरदान से कम नहीं है, क्योंकि आज के वीडियो से ना आप इसके वृहद पैमाने पर फल का डिस्कशन करेंगे और ये जीवन रेखा कैसी है, ये पॉजिटिव है अथवा नेगेटिव है और इसको हम कैसे विचार करेंगे, इसका क्या रियल कंसेप्ट है, उस पर भी हम पूर्णतः समझाएंगे। और आज जिस भी पहलू पर मैं विचार करने जा रहा हूं, जीवन रेखा की टूटी अवस्था को लेकर जो भी बातें आज हमारे द्वारा बताई जाएगी उसको हम पूरा पूरा वेरीफाई करके ही बता रहे हैं। इनके हॉरोस्कोप भी देखा मैंने, बहुत ही अच्छे तरीके से देखा और सारी ही चीज़ को देखने के बाद मैं जो अपने विचार पे पहुंचा हूं, मैं जो अपने डिसीजन पे पहुंचा हूं, वो डिसीजन हमारा क्या है उसको समझने का प्रयास करिए। आइए देखते हैं क्या, कैसे हम इसको देखते हैं। तो पहले तो ये देखिए लाइफ लाइन क्या है, ये इनकी लाइफ लाइन है, यहां पर से आके ये रुक गई, ये इनकी लाइफ लाइन है और यहां पर से आके रुक गई, फिर यहां से चली। तो नो डाउट यहां पर एक टूटा हुआ प्रतीत हो रहा है, मतलब ये बीच में मिसिंग है, ये जरूर प्रतीत हो रही है। अब इसके, इसके फल को लेके बहुत लोगों के मन में बहुत प्रकार की बातें चल सकती है। कुछ लोग तो ये बोल सकते हैं गुरुजी मैंने बहुत कम के हथेली पर देखा है, तो क्या पता ये नेगेटिव हो, मेरी ज़िंदगी ही खराब हो जाए। और अगर कोई व्यक्ति आपको श्रेय दे, श्रेय देने वाला मिल जाए कि हाँ, कि किसी व्यक्ति ने आपको बता दिया कि नहीं, आपको फोर्सफुली बोल दिया कि हाँ ये गड़बड़ है, या किसी ने ये इंडिकेट कर दिया कि यहाँ पर आपको दिक्कत हो सकती है, फिर तो आप बड़े ही असमंजस में पड़ जाएंगे, फिर तो आप बड़े ही दुविधा में पड़ जाएंगे, फिर तो आप बड़े ही समस्या में पड़ जाएंगे। तो जिनके हाथ पर भी ये रेखा ऐसी है तो इसको हम टूटा हुआ जीवन रेखा कह सकते हैं। अब ये नेगेटिव देगा अथवा पॉजिटिव देगा वो जानने का विषय है। तो चलिए इसका एक प्रश्न का हम उत्तर करते हैं कि ये हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट ऐसे जीवन रेखा वाले व्यक्ति तरक्की करते हैं, ये कोई नेगेटिव नहीं है। बहुत से लोगों को समझने की इच्छा हो रही होगी, समझने का चाहत जग रहा होगा और बहुत से लोगों के मन में बहुत प्रकार की चीज़ें चल रही होंगी कि गुरुजी ये कैसी बात कर रहे हैं, टूटा हुआ है, मेरे हाथ में टूटा हुआ नहीं है, लेकिन टूटा हुआ का अर्थ क्या होता है, फिर अगर ये पॉजिटिव है तो फिर मेरे हाथ में भी होना चाहिए। बहुत प्रकार की दुविधाएं आपके मन में चल रही होंगी। तो चलिए इस दुविधा को हम खत्म करने का प्रयास करते हैं। मैंने फिर कहा कि जो भी मैं बात बोलूँगा बड़े ही ऑथेंटिसिटी के साथ बोलूँगा, क्योंकि इस पार्टिकुलरली पीरियड में जो इनकी आयु दिख रही है हमें लगभग लगभग 40 से 45 के बीच की, तो इस पर्टिकुलरली आयु में मैंने इनके कुंडली को देखा और मुझे कोई तकलीफ नहीं दिखी। और उसके उपरांत मेरी यूट्यूब पर तकरीबन 1500 से ऊपर वीडियो है। बहुत बहुत पाम ऐसे मेरे पास आए जिनके हाथ पर यह अवस्था थी। कुछ 50 वर्ष के आए, कुछ 40 वर्ष के आए, कुछ 30 वर्ष के आए। तो जिनके हाथ पर भी ये अवस्था थी, मान लिया जाए किसी की 30 वर्ष में ये अवस्था थी, मान लिया जाए कि 30 वर्ष में ऐसी जीवन रेखा थी और ऐसे करके बिल्कुल अलग थी, तो ऐसे व्यक्ति तरक्की कर रहे हैं, उस, उस एज में इनकी तरक्की हुई थी। तो ये भी एक वेरीफाई का तरीका था। एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस मैं बता रहा हूँ आपको। बहुत लोग हमारे पास घर पर भी आए, घर पर भी मैंने ऐसी अवस्था को देखा और मैंने पार्टिकुलरली फोर्सफुली उस एज में उनके ज़िंदगी पर धन आगमन या फिर धन लॉस को पूछा। देखो यहाँ पर से भी मरने जीने का टिप्पणी नहीं होता, इस चीज़ के चिंता में मत पड़ना। अगर कोई नेगेटिव होती है, जीवन रेखा टूटी भी होती है, एक्सीडेंट या बड़ी बीमारी या फिर जॉब से पूरा पूरा ख़त्म कहानी या फिर कुछ और बड़ी बात, इसको ऐसे करके हम बताते हैं। लेकिन मैंने जिस भी व्यक्ति का हाथ देखा है, जिससे भी ये चीज़ पूछा है, तो उसका सबका जवाब पॉजिटिव वे में आया 99% केस में। तो मुझे शुरुआती दौर से ये गड़बड़ नहीं लग रही थी, लेकिन फिर भी अपन को वेरीफाई करना था, हमने करा और वेरीफाई करना भी चाहिए, वेरीफाई करने में कोई बुराई नहीं है। तो यहाँ पर से ये चीज़ आप समझ लिए कि ये नेगेटिव नहीं है। अब, अब आइए कंसेप्ट पर हम बात करते हैं। मैंने कहा कि जीवन रेखा अगर टूटी हो तो किस केस में जीवन रेखा टूटी हो तो नेगेटिव होगी। थोड़ा कंसेप्ट की बात है समझना। ये आपकी लाइफ लाइन है, ठीक है, और ये भी एक लाइफ लाइन है, यहाँ पर आई, यहाँ पर से चली गई। अगर इस बीच में कुछ भी ना दिखे तो ही ना इसको हम नेगेटिव कह सकते हैं ना कि हाँ इस बीच में कुछ भी नहीं है, कोई रास्ता मुझे नहीं दिख रहा, कोई, कोई, कोई ये मुझे आस नहीं दिख रहा। यहाँ से भी हम मरने जीने का टिप्पणी नहीं करते, लेकिन इस संदर्भ में हम इसको नेगेटिव मानते हैं। अगर इस बीच में, इस गैप में कुछ भी ना हो, मतलब कोई रेखा आगे से ना गई हो ना पीछे से गई हो, तो यहाँ पर से हम इसको नेगेटिव मानते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है ना कि अगर आपकी जीवन रेखा ऐसे रहती ना तो इसको हम क्या मानते हैं, इसको हम प्रोग्रेस लाइन मानते हैं।
और अभी भी ये प्रोग्रेस लाइन ही है, लेकिन उसमें हम बड़ी स्पष्टता के साथ बोलते हैं ये तो प्रगति का योग है। लेकिन अब बोलने में क्या समस्या है? ये रही इनकी जीवन रेखा, यहाँ तक आके रुक गई और ये लाइफ लाइन इसको यहाँ से कवर कर रही है और ये प्रगति का योग है। और उसके बाद आपकी मंगल रेखा भी बड़ी स्पष्ट है और लेफ्ट पाम पर ऐसे कोई इंडिकेशंस नहीं है और ना ही इनके वाइफ के हथेली पर ऐसे कोई इंडिकेशंस है। तो ये डेफिनेटली हंड्रेड वन परसेंट प्रगति के योग है। ये definitely hundred one percent progress line है। इसको लेके कंफ्यूजन्स में रहने की आवश्यकता नहीं है और आज के आज इस डाउट्स को अपने मन से निकाल दीजिए। अब ह्यूमन मेंटालिटी होती है, उनको कुछ दिन तो समझ में आ जाता है, फिर कुछ दिन के बाद अपनी हाथ को देखेंगे, फिर इनको लगेगा कि शायद हो सकता है गुरुजी ने मिस कर गया, मिस कर लिया हो, तो अभी मुझे फिर डाउट होने लगा। तो ये इसका मैं उपाय दे दूंगा आपको। ये नहीं सोचना है अपने मन में, इसको भूल जाइए, इसको भूल जाइए। अगर ये नेगेटिव होती तब भी मरने जीने के कोई टिप्पणी नहीं होती, इसको भूल जाइए, ठीक है। तो ये चीज़ समझ लिया आपने। इसको लेके ये बड़े असमंजस में थे, बड़ी दुविधा में थे, बड़े परेशानी में थे। लाजमी है, किसी को भी होगा, जिसको नॉलेज का अभाव है उसको होगा। और कभी भी ऐसे परिस्थिति में ना किसी झोला छाप के पास हाथ लेके मत जाओ। मैं आपसे एक आग्रह करना चाहूँगा, थोड़े पैसे ही खर्च होंगे अच्छे जगह जाने पर, अच्छे ही जगह जाइए, उचित रहेगा। नहीं तो फिर अगर डरा दिया गया ना तो फिर आप बाद में अच्छी जगह जाओगे ना तो वो जो व्यक्ति बात बोलेगा, क्योंकि व्यक्ति क्या होता है ना, लोग पता नहीं लोगों की ऐसी मानसिकता होती है, वो नेगेटिव बात ज़्यादा दिमाग में रखते हैं, पॉजिटिव कम रखते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कभी भी ऐसी परिस्थिति में किसी भी झोला छाप के पास मत जाओ। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, ये कोई भी नेगेटिव नहीं है और आपके किसी के हाथ पर है तो डरने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी आप वेरीफाई करना चाहते हैं तो हमारा दरवाज़ा खुला है, जिनको आना है आइए, दिखाइए और एकदम स्पष्टता के साथ जानकारी लीजिए और जाइए। तो यहाँ पर ये चीज़ आप समझ लिए कि इसमें कोई विशेष तकलीफ वाली बात नहीं है। तो ये इनकी पॉजिटिविटी थी। अभी इनके हाथ पर और भी चीज़ों पर हम विचार करेंगे। बड़ी ज़बरदस्त हथेली है, बहुत गजब गजब की पॉजिटिविटी है। अभी पहले हम इनकी पॉजिटिविटी को देखेंगे, फिर इनके नेगेटिव चीज़ों पर विचार करेंगे, तीसरे इनके प्रश्नों को सुनेंगे, चौथे इनके हथेली का विश्लेषण करेंगे। तो चार तरीके से आपके हथेली को देखा जाएगा। तो अगर हम पॉजिटिव चीज़ की बात कर लें तो एक जीवन रेखा से तो ये पॉजिटिविटी दिखे, कोई राहु लाइन नहीं है ना आज तक इनके जीवन में कोई प्रॉब्लम हुई है और ना इनके जीवन में आज तक कोई प्रॉब्लम होगी। एक ज़बरदस्त आपकी जीवन रेखा और एक ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा जो कि बड़ी स्पष्ट है। आगे भी भाग्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त बनी है और यहाँ से भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस से बड़े खतरनाक आगे भी देखो, मतलब भाग्य के धनी है, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग तो थे ही। बृहस्पति पर प्रॉपर स्क्वायर, जितनी पॉजिटिविटी है ना आपको और आगे बढ़ाएगी जिंदगी पर। दो दो स्क्वायर साइन है और यहाँ पर से भी मल्टीपल प्रॉपर्टी के पूर्णता योग, और ये भी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग को दर्शा रही हैं। एक से ज़्यादा सूर्य रेखा आपके हथेली पर अवस्थित है, तो सूर्य का रेखा का फल भी अच्छा मिलेगा। यहाँ पर मुझे सूर्य पर्वत पर ना कि यहाँ पर से कुछ तो दिखा, ये मुझे फिश जैसा आकृति लगा जो कि बहुत ज़्यादा पैसा देता है और ये पैसे कमाते भी आगे भी जरूर कमाइएगा आप, नो डाउट, और डेफिनेटली योग बन रहे हैं। पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तर ये सात, आगे भी सूर्य रेखा के ब्रांचेस थे, ये भी सूर्य रेखा बड़ी कमाल की थी और एक ज़बरदस्त दिखने वाली आपकी मरकरी लाइन, ये माँ आपकी मस्तिष्क रेखा और ज़बरदस्त आपकी हृदय रेखा, पॉजिटिविटी है और ज़बरदस्त आपकी यहाँ पर से बुद्ध पर खड़ी लाइन। इंसान बहुत तेज़ तर्राक होते हैं, बहुत तेज़ तर्राक, एक बढ़िया मनी ट्रायंगल बनाते हुए अवस्थाएं हैं, मतलब इतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी है। ऐसे लोग अपने ज़िंदगी पर बहुत पैसा कमाते हैं, बहुत अमीर बनते हैं, इसमें तो कहीं कोई संदेह नहीं है, इसमें तो कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है और संदेह रखने की आवश्यकता भी नहीं है। तो ज़बरदस्त आपके ज़िंदगी पर अवस्थाएं हैं, ज़बरदस्त आपके हाथ पर अवस्थाएं हैं, बहुत कुछ करने की इच्छा तमन्ना है और आप बहुत कुछ अपने ज़िंदगी पर अवश्य ही करते हो, इसमें भी कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ये इनकी पॉजिटिव चीज़ थी। अभी हम आपके नेगेटिव चीज़ पर विचार करेंगे। वैसे कोई मुझे बहुत नेगेटिविटी दिखी नहीं, थोड़े पैसे खर्च की स्थिति होगी, बनेगी, बहुत पैसे खर्च होंगे, ये एक नेगेटिविटी। दूसरे थोड़े भावुक व्यक्ति हैं, बहुत कुछ आपके दिमाग में चलते रहेगा तो उसको मत चलाइए, इससे क्या होगा ना, आपको जीने में तकलीफ होगा, बहुत प्रकार की बातें आपके मन में चलती रहेगी, बहुत प्रकार की दुविधाओं से आप लैस रहेंगे। तो कहीं ना कहीं ये एक बड़ी असमंजस वाली अवस्था है जहाँ पर से ऐसे जातक बहुत चिंता स्वभाव के हो जाते हैं। चिंता चिंता ज़्यादा करोगे आप, चिंतन ज़्यादा करोगे तो वो करने की आवश्यकता मेरे समझ से तो नहीं है, क्योंकि विशेष दिक्कत मुझे आपकी ज़िंदगी दिखा नहीं रही है, विशेष तकलीफ मुझे आपकी ज़िंदगी बता नहीं रही है, तो इसको लेकर ज़्यादा चिंता करके क्या बेनिफिट होगा आपको, मेरे समझ से तो कोई बेनिफिट नहीं होगा। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। तो ये इनकी दो नेगेटिविटी थी, इसके उपरांत तो वैसे कोई विशेष मुझे दिखी नहीं। अभी इनके प्रश्न थे आगे की ज़िंदगी तो बड़ी अच्छी रहेगी, मैंने ये संबोधित तो किया ही आपको, और इसका क्या वजह था वो भी मैंने समझाने का प्रयास किया, और भी मैं बहुत बारीकी से चीज़ों को भी देखूंगा। तो अभी आपकी जीवन रेखा से हम चीज़ों को कवर करेंगे और आगे की ज़िंदगी के लिए भी बात करेंगे अभी आपसे। तो देखो, बचपन से कुछ प्रगति के योग थे, लेकिन फिर भी बचपन बहुत अच्छा नहीं बीतता है, क्योंकि बृहस्पति का यहाँ से दबाव था। ये जनरल बात होती है कि ये स्ट्रगल्स रहते हैं, और मेरे समझ से अगर आपको ज़िंदगी पर कुछ बड़ा कार्य करना है तो थोड़े बहुत स्ट्रगल ज़िंदगी पर देखने ही पड़ते हैं, लेकिन इन्होंने भी देखा, ज़्यादा ही देखा, थोड़ी बहुत क्यों देखेंगे, ये बहुत ज़्यादा देखा इन्होंने स्ट्रगल। तो वो स्ट्रगल आपकी हथेली मुझे हंड्रेड वन परसेंट बता रही थी। तो ये बचपन की बात है, लेकिन इंडिपेंडेंसी बड़ी जल्दी आ गई, लेकिन थोड़ी लेट से कमाई शुरू हो गई। शिक्षा विक्षा, प्रारंभिक शिक्षा आपने ख़त्म किया, उसके बाद आपकी अर्निंग्स स्टार्ट हुई, तो लेकिन इंडिपेंडेंसी ना सोलह वर्ष के बाद आ जाती है। मतलब ऐसे जातक सोलह वर्ष की आयु के बाद चीज़ों को समझने लगते हैं, सोचने लगते हैं, करने का प्रयास करने लगते हैं। तो सिक्सटीन ईयर्स के बाद इंडिपेंडेंसी के बड़े अच्छे योग थे आपके हथेली पर। तो ये चीज़ आपने समझ लिया सिक्सटीन ईयर्स के बाद। एक दिक्कत आपकी थी, मुझे तकरीबन बीसवें साल के आयु में दिखी। बीस साल के बाद तो लाइफ थोड़ी स्मूथ थी, एक तरह की छब्बीसवें वर्ष में थी, फिर तकरीबन एक आपके बत्तीसवें वर्ष में। बत्तीस वर्ष के बाद पीछे मुड़ के नहीं देखा, स्ट्रांग आपकी लाइफ लाइन गई। और यहाँ पर एक मेजर तरक्की आपके इकतालीसवें बयालीसवें का माना लो, ये इकतालीसवें बयालीसवें साल का एक मेजर तरक्की डेफिनेटली होगी, बहुत नज़दीक है वो आपकी आयु। मैंने मैक्सिमम, मैंने मैक्सिमम बताया आपको, तो ये मैक्सिमम आपकी हो रही है, मान के चल लो ये पैंतालीस वर्ष के आसपास। मैक्सिमम अगर इसका दुष्प्रभाव आपकी ज़िंदगी पर आएगा तो फोर्टी फाइव ईयर्स के आसपास। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। बाकी इकतालीस में, बयालीस में में भी आपकी ज़िंदगी पर तरक्की मुझे ये बता रही है। तो ये डेफिनेटली प्रोग्रेस लाइन है, तो इसको लेकर विशेष चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो ये प्रोग्रेस लाइन आपने समझ लिया। और आगे एक आपकी चौवालीसवें साल में भी तरक्की है, फिर तकरीबन एक आपकी अड़तालीसवें साल में जीवन रेखा बड़ी स्मूथ है। यहाँ पर से एक आपकी तकरीबन पचपनवें वर्ष में, फिर तकरीबन एक साठ वर्ष में है। साठ के बाद भी एक बढ़िया सा आपके ट्रायंगल है, जो ये ट्रायंगल दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति साठ से लेकर सत्तर इस बीच में ये ट्रायंगल दर्शा रहा है कि आपकी कुछ बड़ी प्रॉपर्टी बनेगी, हो सकता है आपके बच्चे कुछ अच्छा कार्य करें। सत्तर के बाद भी आपकी लाइफ लाइन बड़ी अच्छी है। और यहाँ से भी एक हल्का फिश बन रहा है, आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। और मंगल रेखा ने इसको कवर कर ही लिया है, जैसा मैंने आपको समझाया। इसको दोहरी जीवन रेखा हम कहते हैं। अगर किसी के जीवन रेखा टूट जाए तो ये मंगल रेखा मुझे दिख जाए ना, तो फिर ये समझना कि ऐसे व्यक्ति की आयु दीर्घायु होती है। तो आयु को लेकर विशेष तकलीफ में नहीं रहना है, क्योंकि इस रेखा को जो कवर करने वाली आपकी प्लैनेट्स हैं, कवर करने वाले, जिसको हम मंगल कहते हैं, वो भी आपका बड़ा अच्छा अमाउंट में है, वो भी आपका बड़े ही सटीक रूप से मुझे दिख रहा है। तो यहाँ पर से तो मेरे समझ से विशेषकर चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब देखो, चिंता है, लोगों को आ ही जाता है, तो उसके लिए मैं आपको उपाय दे दूंगा। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, ये इनकी पॉजिटिविटी थी, नेगेटिविटी और इनके प्रश्न थे। अब इनके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायरिस पा में मध्यम एज के बाद सफलता को पाते हैं, डेफिनेटली ज़िंदगी पर सफलता को पाते हैं, इसमें तो कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। सारे प्लान्स लगभग लगभग अच्छे कंडीशंस में हैं, तो ये राजयोग कारक हथेली को दर्शा रही है। जातक की ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहती है, राजाओं के समान सम्मानजनक पद और सम्मानजनक ज़िंदगी बिताते हैं, मतलब सम्मान की ज़िंदगी रहती है आपकी। गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है। मूल रूप से जब भी पैसे की आवश्यकता आपको कहीं ना कहीं से ज़रूर से मिल जाता है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। फिर देखिए, एक ज़बरदस्त आपका थंब है, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय कराता है, इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है, और एक लाइन से ये दर्शाते हैं कि अपने लाइफ पे जो भी आप आज हैं अपने ही दम पर हैं। सारे ही आपके डिज़ायर्स को इंडिकेट कर रहे व्यक्ति डिज़ायरेबल पर्सनैलिटी के होते हैं, बहुत ज़्यादा पैसे कमाते हैं, बहुत ज़्यादा, क्योंकि इनको इच्छा है पैसे कमाने की। इच्छा और तर्क शक्ति बड़ी अच्छी दिख रही है हमें। यहाँ से भी विशेष दिक्कत तो हमें दिख नहीं रहा, जहाँ पर से ऐसे लोग अच्छे इच्छा शक्ति के मालिक हैं और अच्छे तर्क शक्ति के मालिक हैं, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो एक ज़बरदस्त थंब है, एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। ये चीज़ आपने समझ लिया, जिनकी झुकने वाली पर्सनैलिटी और बेमानी वाली पर्सनैलिटी नहीं होती है। फिर देखो, समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी, जातक बहुत समझदार मानसिकता के हैं, समझदारी से अपने ज़िंदगी को जीना चाहते हैं। सारे ही लाइंस में खड़ी लाइन, सारे ही फिंगर में खड़ी लाइंस की अवस्था है। ये दर्शाती इंसान कितने ज़्यादा अच्छे और सच्चे हैं। ऐसे लोग किसी के विषय में कोई गलत भावना नहीं रखते, नहीं सोचते हैं। आपकी बृहस्पति फिंगर छोटी है, सन फिंगर बड़ी है, तो व्यक्ति बड़े गजब के मेहनती हैं, इसमें भी कहीं कोई संदेह नहीं है। सन फिंगर टेंड कर रही है तो ये भी दर्शाती है कि ऐसे जातक कितने ज़्यादा धार्मिक आस्थावान है और ईश्वर की आप ज़रूर सेवा करें। और ज़्यादा नेगेटिव ख्यालात आ रहे हैं, सूर्य को जल दो, बृहस्पति देव की आराधना करो, शनि देव की आराधना करो, दान दक्षिणा करो, नहीं आएंगे नेगेटिव ख्यालात। और आपकी देखो स्ट्रांग आपकी शनि प्रदर फिंगर जिसको हम कहते हैं, जिसको हम शनि फिंगर कहते हैं, ये बड़ी अच्छी है। तो ये आपके मेहनती होने का परिचय करा रही है। ऐसे जातक बड़े मेहनती होते हैं, अपने ज़िंदगी को अच्छे तरीके से मेहनत से जीना चाहते हैं। पर देखिए आपकी सूर्य फिंगर बड़ी है तो बड़े गजब के हिम्मती हैं आप, इसमें भी कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। सूर्य फिंगर का बड़ा होना ये आपके हिम्मत को दर्शाता है, तो एक बेहतरीन हिम्मती आपको ये बता रहा है। और आपकी देखो तो स्ट्रांग आपकी लिटिल फिंगर ये भी आपकी बड़ी है, ये भी दर्शाती है कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल कितनी अच्छी होती है। ऐसे जातक की वाक पटुता बड़ी अच्छी होती है, चीज़ों को समझाने की क्षमता बड़ी अच्छी होती है और चीज़ों को समझने की क्षमता भी बड़ी अच्छी होती है। तो सारे फिंगर लगभग लगभग अच्छे कंडीशंस में है, जहाँ पर से जातक की ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहती है, बड़े क्रिएटिव रहते हैं, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। इसके उपरांत आपकी बृहस्पति थोड़ी सी दबाव थे स्टार्टिंग एज में स्ट्रगल, बाद बाकी प्रॉपर स्क्वायर बने हैं तो एक ऑथोरिटी पोस्ट को तो दर्शा ही रही थी, बत्तीस के बाद अच्छी ज़िंदगी को तो बता ही रही थी। परोपकारी नेचर है, दान दक्षिणा करने में इंटरेस्टेड है, लोगों की सेवा करते बृहस्पति वैसे अच्छा ब्रॉड थिंकिंग है, ब्रॉड माइंड है, ज़िंदगी पर बहुत कुछ करना चाहते हैं और कोई दिक्कत नहीं होगा, चिंता मत करना, कोई टेंशन नहीं होगा। ज़बरदस्त आपकी मस्तिष्क रेखा, स्ट्रांग मस्तिष्क रेखा है। और यहाँ पर से देखो स्ट्रांग आपके कुछ ट्रायंगल्स हैं, ये आपकी नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हार्ट लाइन पर थोड़े इमोशंस से थोड़ा डर भी रहे हैं आप, ज़्यादा इमोशनल होने की आवश्यकता नहीं है। बहुत ट्रायंगल्स आपके हथेली पर है और स्ट्रांग आपकी हार्ट लाइन है, दो ब्रांचेस के साथ, एक ब्रांचेस के साथ है, इवन दो हल्के हल्के दिख रहे हैं हमें, जहाँ पर से ये आपकी विष्णु योग का फॉर्मेशन दिखा रही है, जहाँ पर से ऐसे व्यक्ति रूटीन को फॉलो करने वाले होते हैं, रूटीनबद्ध रूप से, नियमबद्ध रूप से कार्य करने वाले होते हैं। और स्ट्रांग आपकी बैलेंसिंग डिस्टेंस है, दिल दिमाग के बड़े तंदुरुस्त हैं, इसमें भी कहीं कोई समस्या वाली बात नहीं है। फिर देखिए यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती, और एक भाग्य रेखा आपकी गई है बृहस्पति पर, तो ये सरकारी क्षेत्र से धन लाभ को दर्शा ही रही थी। और एक से ज़्यादा आपकी सूर्य रेखा मतलब गजब, नहीं सॉरी भाग्य रेखा मतलब गजब है ये व्यक्ति की ज़िंदगी का लास्ट भी बड़ा उत्तम रहता है। और पैसे ही पैसे, बहुत पैसे, पैसे आएंगे ही आएंगे, डेफिनेटली आएंगे। और लाइन ऑफ एजुकेशन है, बेसिक नॉलेज बड़ा ज़बरदस्त होता है, चीज़ों को समझने की और समझाने की क्षमता बड़ी अच्छी होती है आप में। और यहाँ पर से देखो स्ट्रांग आपके एक फिशनुमा आकृति, जो आपके पैसे ही पैसे दे रहा है, करोड़ों के मालिक बनेंगे आप। और आगे भी देखो यहाँ पर से एक लाइन है जो कि पैतृक संपत्ति का साथ बता रही है, एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी का योग है, सूर्य रेखा पर मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग है, जो कि आपके छत्तीसवें वर्ष के बाद ही सक्रिय थे, इवन बत्तीस वर्ष के बाद ही आपका घर हो जाता है। और ज़बरदस्त आपकी मल्टीपल प्रॉपर्टी, एक से ज़्यादा मकान बनाओगे ज़िंदगी पर, इतने पैसे आप ज़रूर कमाओगे, आलिशान बनाओगे। सन मरकरी बहुत ज़बरदस्त बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले स्ट्रांग लाइन है, इंसान बहुत तेज तर्राक होते हैं, दिमाग तो बड़ा ही तेज़ी से कार्य करता है, दिमाग तो बड़ा तेज है आपका, इसमें तो कहीं कोई संदेह नहीं है। दोनों मंगल आपका बहुत बढ़िया है, इंसान काफ़ी स्ट्रांग ताकत के होते हैं, स्ट्रांग मानसिकता के होते हैं और पराक्रम बड़ा ज़बरदस्त होता है, पराक्रमी व्यक्ति होते हैं, ज़िंदगी पर बहुत कुछ करना चाहते हैं और बहुत कुछ करके दिखा देते हैं। तो ज़बरदस्त मंगल मुझे दिख रहा है आपका, ज़बरदस्त पराक्रम को इंडिकेट कर रहा है। उसके उपरांत एक ज़बरदस्त आपकी चंद्रमा है, ये चंद्रमा दर्शाती है कि आपके इच्छा शक्ति को और आपके ताकत को और आपकी प्रवृत्ति को और आपके नेचर को। तो बहुत ज़बरदस्त स्वभाव है, पैसे की फ्लो ज़िंदगी पर बनी रहेगी, पैसे को लेकर विशेषकर मगजमारी नहीं है, धन आगमन के अच्छे योग हैं। कुछ यात्राएं भी रहेंगी बड़ी बड़ी। शुरुआती दौर से भाग्य रेखा नहीं थोड़ी तकलीफ थी, बाकी भाग्य रेखा आपकी बाईस वर्ष के बाद सक्रिय थी, अट्ठाईस वर्ष के बाद कमाल की थी, आगे छत्तीस वर्ष के बाद धमाल है। स्ट्रांग जिंदगी का लास्ट तक तो कहीं कोई चिंता नहीं, प्रॉपर्टी के योग प्रॉपर रूप से अवस्थित है। बुध रेखा अच्छी मनी ट्रायंगल बनाई, जहां पर से ये धन आगमन को दर्शा रही है, पैसे जिंदगी पर डेफिनेटली आते हैं। जिंदगी के लास्ट में कुछ यात्राओं के योग भी बने हैं। शुक्र बहुत जबरदस्त है, शादी के बाद भाग्योदय, प्रॉपर लग्जरी के लाइंस वो तो मिलना ही है। नॉर्मल स्ट्रेस था प्रारंभिक समय, इसके तो साइड इफेक्ट आते भी नहीं है। मनी मैनेजमेंट बड़ा गजब है, पैसे मैनेज करने में आप माहिर हैं और ज़बरदस्त शुक्र है, ज़िंदगी बड़ी लग्जरी में रहती है, बड़ी ऐशो आराम के साथ बीतती है, बड़ी कंफर्टेबल रहती है। शुक्र देख लिया आपने, आगे ज़बरदस्त आपका मंगल है। कुछ टेंशन के लाइन है, व्यक्ति फालतू का सोचते हैं, वो मत सोचा करिए, ये कुछ टेंशन के योग को ये बता रही हैं हमें। बाकी मंगल रेखा बड़ी अच्छी है, जीवन रेखा अच्छी है, दीर्घ आयु है, चिंता मत करना, आयु को लेके वैसे भी चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है आपको। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।